स्मार्ट वॉच की इस रेस में zebronics भी अपनी back to back smart watches launch कर रहा है। अब इनकी नई स्मार्ट वॉच लिस्ट हो चुकी है अमेजोन के सपोर्ट पेज पे zebronics Drip. अब ये जो स्मार्ट वॉच है इसमें ब्लूटूथ कॉल की फंक्शनैलिटी मिल जाती है, सारे फिटनेस फीचर्स मिल जाते हैं, अच्छी डिस्प्ले मिल जाती है और ये बजट सेगमेंट के अंदर में आपको देखने को मिलेगी। तो आगे मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ Zebronics Drip स्मार्ट वॉच के पूरे फीचर्स, क्या इसकी प्राइस होगी, कब ये लॉन्च होगी, सब कुछ आपको पता चलेगा। एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए और चैनल पर पहली बार हैं तो भाई सब्सक्राइब जरूर कर दो। आप लोग वीडियोस देख के चले जाते हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो, सब्सक्राइब जरूर आप कर दीजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे या मेरे चैनल पर और वीडियो आपको अच्छी लगे तो। सबसे पहले फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो Zebronics Drip स्मार्ट वॉच में आपको स्क्वायर फ्रेम देखने को मिल जाएगा, metal build. Right hand side में एक फिजिकल की है जो क्राउन टाइप का आपको डिजाइन ऑफर करती है। सिलिकॉन का स्ट्रैप है, चेंजेबल है, आप थर्ड पार्टी स्ट्रैप भी इसमें लगा सकते हो। तो डिजाइन काफ़ी अच्छा मिल जाता है, एक प्रीमियम आपको फील देगी और बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है क्योंकि मेटल बिल्ड आपको फ्रेम मिलता है। वैसे अगर डिस्प्ले की बात करें तो इस वाले स्मार्ट वॉच में 1.69 इंच की आपको स्क्वायर कलरफुल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। 100 प्लस आपको वॉच फेसेस क्लाउड बेस देखने को मिल जाएंगे और कस्टम वॉच फेस भी आप इसमें यूज़ कर सकते हो। डिस्प्ले बहुत ज़्यादा ब्राइट होने वाली है तो आउटडोर आपको विजिबिलिटी का इशू नहीं मिलेगा और जो कलर्स वगैरह है काफ़ी शार्प है तो आपको जो है कलर्स वगैरह का भी दिक्कत नहीं आएगा। कोई नोटिफिकेशन आएगा तो आप क्लियरली उसको रीड कर पाओगे। तो डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया मिल रही है प्राइस को अगर आप देखते हो उसके हिसाब से। बाकी जो सबसे हाईलाइटिंग फीचर है वो है ब्लूटूथ कॉल्स का। तो इसमें माइक्रोफोन और स्पीकर बिल्ट इन मिल जाता है जिसकी मदद से आप ब्लूटूथ कॉल्स कर सकते हो। कोई कॉल अगर आई है आपके फ़ोन पर तो आप डायरेक्टली स्मार्ट वॉच के थ्रू रिसीव करके बात भी कर पाएंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा वर्कआउट्स करते हो तो ये स्मार्ट वॉच आपके लिए भी बेस्ट होने वाली है क्योंकि इसमें आपको 100 प्लस जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वर्कआउट्स मोड मिल जाते हैं। ज़्यादा डिटेलिंग आपको वर्कआउट्स मोड की देखने को मिल जाएगी। बिल्ट इन जीपीएस नहीं है तो जीपीएस डेटा आपको नहीं मिलेगा, लेकिन आप जो भी वर्कआउट करोगे उसकी काफ़ी ज़्यादा डिटेलिंग आपको स्मार्ट वॉच ये देने वाली है। फिटनेस फीचर साइड से देखा जाए तो Zebronics Drip स्मार्ट वॉच में आपको हार्ट रेट मॉनिटरिंग मिल जाती है, एस पी ओ टू है, स्लीप मॉनिटरिंग इसमें मिल जाती है, सेडेंटरी रिमाइंडर है, फिर इसमें आपकी कैलोरी कितने बर्न हुई, कितने स्टेप्स आप चलो, ये सब कुछ आपको काफ़ी ज़्यादा डिटेलिंग में देखने को मिलेगा। इवन आपका जो हार्ट रेट और एस पी ओ टू का जो डेटा ये मेजर करेगा उसकी एक्यूरेसी काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिलेगी। सेफ्टी पर्पज से देखा जाए तो I P sixty seven की रेटिंग आपको स्मार्ट वॉच में मिल जाती है, तो आप बिल्कुल भी इसको पहन के स्विमिंग शावर नहीं ले सकते हो। थोड़ा बहुत पानी आने पे तो इशू नहीं है, लेकिन अगर आप इसको काफ़ी देर भिगा के रखते हैं तो उस केस में ये स्मार्ट वॉच खराब हो जाएगी। एंटरटेनमेंट पर्पज से zebronics ने इसमें 4 गेम बिल्ट इन आपको दिया हुआ है, तो आप टाइम पास इसमें काफ़ी सही से कर सकते हो। छोटी सी स्क्रीन में अगर आपको गेम खेलना पसंद है तो आपको 4 गेम बिल्ट इन इस वाले स्मार्ट वॉच में मिल जाएंगे। वैसे बैटरी बैकअप की बात करें तो कंपनी ने अभी ऑफिशियली कहीं बताया नहीं है। जनरली देखा गया है कि जिस वाले स्मार्ट वॉच में ब्लूटूथ कॉल की फंक्शनैलिटी होती है, अगर आप थोड़ा हैवी यूज़ कर लो तो एक दिन का मैक्सिमम आपको बैटरी बैकअप मिलेगा और थोड़ा नॉर्मली यूज़ करने पे 2 से 3 दिन का आपको बैटरी बैकअप मिल सकता है। तो zebronics के इस वाले स्मार्ट वॉच में भी आपको एक से लेकर तीन दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। डिपेंड करेगा कि किस तरह से आप इस वाले स्मार्ट वॉच को यूज़ कर रहे हैं। बाकी नोटिफिकेशंस की बात की जाए तो इसमें आपको सभी तरह का नोटिफिकेशन अलर्ट देखने को मिल जाएगा, जैसे कॉल, मैसेज, ईमेल, आपके सोशल मीडिया ऐप का नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन को आप कस्टमाइज भी कर पाओगे आपकी जो नीड है उसके हिसाब से। तो ओवरऑल दोस्तों कुछ इन्हीं फीचर्स के साथ में Zebronics Drip स्मार्ट वॉच जो है वो इंडिया में बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाली है। बात करें इसकी क्या प्राइस होगी, कब तक ये लॉन्च हो सकती है, तो फीचर्स के हिसाब से और ब्रांड को देखते हुए मैं इसकी प्राइस एक्सपेक्ट कर रहा हूँ थ्री थाउजेंड रुपीज़ के आसपास zebronics इसको इंडिया में लॉन्च कर सकता है। लॉन्च डेट की बात करें तो जून एंड तक ये स्मार्ट वॉच इंडिया में लॉन्च हो जाएगी। तो अगर आपको कम पैसे में ज़्यादा फीचर्स चाहिए तो Zebronics Drip स्मार्ट वॉच का वेट आप जरूर से कर सकते हैं। बाकी आप लोगों को ये स्मार्ट वॉच कैसी लगी, फीचर्स के अकॉर्डिंगली आप क्या इसकी प्राइस एक्सपेक्ट कर रहे हो, कमेंट करके आप मुझे नीचे बता सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक करिए और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें कुछ इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।